So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे उन कस्टमर्स के लिए जिनको 8,000 रुपीज में एक बजट स्मार्टफोन लेना है हाँ दोस्तो अगर आप 8,000 रुपीज में एक बजट फोन लेना चाहते हैं तो आपको काफी सारे उप्शन मिलते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको सबसे बेस स्मार्टफोन के उप्शन बताऊंगी जो आपको 8,000 रुपीज में देखने को मिल जाएंगे तो बिना देरी किये चलिए सुरू करते हैं क्योंकि देखेगा इंडिया जानेगा इंडिया तभी तो खड़ देगा इंडिया तो इस सेग्मेंट में सबसे पहला स्मार्टफोन रियल्मी के तरफ से आता है रियल्मी C11 ये स्मार्टफोन रिसेंटली लाँच हुआ है और रियल्मी C सीरीज में ये क्लेटे स्मार्टफोन है यहां आपको 6.5 इंचिस की फुल HD प्लस डिस्प्ले मिलती है इसके अलावा इसमें मीडिया टेक के तरफ से हिलोई G35 प्रोसेसर मिलता है जो की इस सेग्मेंट में वन आफ दॉब बेस्ट प्रोसेसर है और डीसेंट गेमिंग भी की जा सकती है इसमें इसमें 5000 mAh की बड़ी बैटरी दी गई है और 13 प्लस 2 मेगा पिक्सल का कैमरा सेट अप रेयर में मिल जाएगा साथ ही 5 मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है 7500 रुपीज में ये स्मार्टफोन एवलेबल है नेक्स स्मार्टफोन इस सेगमें शौमी के तरफ से आता है Redmi 8A Dual जी हाँ दोस्तों ये काफी अच्छा स्मार्टफोन है जिसकी प्राइसिंग 7500 से सुरू होती है 2GB RAM और 32GB ROM वेरियंट है इसके 3GB RAM और 32GB ROM वेरियंट की प्राइस है 8300 रुपीज इस स्मार्टफोन में देखने को मिलता है 6.2 इंचिस की वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आने वाला एक HD डिस्प्लेइ प्रोसेसर की बात करें तो इसमें Snapdragon 439 चिपसेट मिलता है जो डेली टास को अच्छे से मैनेज कर पाएगा बात करें कैमराज की तो 13 प्लस 5 मेगा पिक्सल का डूल कैमरा सेटप देखने को मिल जाएगा और 8 मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाएगा इस फोन की मेन पॉइंट इसकी 5000 mAh की बड़ी बैटरी है जिसमें एक नॉर्मल यूज पे दो दिन तक की बैटरी बैकप मिल जाएगी नेक्स स्मार्टफोन उन कस्टमर्स के लिए है जिने बड़ी बैटरी और बड़ी डिस्प्ले पसंद है तो ये स्मार्टफोन टेक्नो के तरफ से आता है जहां इसका नाम है टेक्नो स्पार्क 6A रखा गया है इस फोन में आपको 7 इंचिस डिस्प्ले मिलती है जिसमें वाटर ड्रॉप नॉच के साथ HD डिस्प्ले मिलता है जी दोस्तो 7,000 के प्राइस में आने वाला इस फोन में लगी है 6,000 mAh की बड़ी बैटरी जो इस फोन में आपको बड़ी ही अच्छी बैकप देगी कुछ और डीटेल्स की बात करें तो इसमें आपको मीडिया टेक के तरफ से आने वाला हिलोई A22 चिपसेट देखने को मिलता है जो कि नॉर्मल डे टुडे लाइफ यूजस के लिए डीसेंट चिपसेट है इसके अलावा इसमें ट्रिपल रेर कैम्रा सेट अप देखने को मिलेगा जिसमें मेन कैम्रा होगा 13 मेगापिक्सल का और फ्र daarन में 8 मेंगापिक्सल का सेलफी कैमरा देखने को मिल जायेगा प्रोसेसर की बात करें तो यहां 2GB राम और 32GB रूम वैरियंट और 3GB RAM और 32GB ROM variant देखने को मिल जाएंगे बैक में fingerprint sensor मिल जाएगा और ये phone gradient finish के साथ आएगा तो ये smartphone उन लोगों के लिए है जिने movies वगरा पसंद है अब इस segment में smartphone की बात करें तो टेक्नो के तरफ से आने वाले phone में जिसका नाम है Tecno Spark 5 ये phone काफी better design के साथ आता है जहां front में 6.6 inches की punch hole display मिल जाएगी जिसका resolution है full HD plus बैक की बात करें तो यहां gradient finish दिया गया है जो की इसके look को काफी enhance करता है दूसरे highlight की बात करें तो इस phone में आपको एक quad camera setup मिल जाएगा जिसमें आपको micro shots, ultra wide angle camera और depth sensing मिलेगा साथ ही front में 8 megapixel का selfie camera भी मिलता है और 5000 mh की battery दी गई है तो 8000 rupees में इस smartphone को आप खरीद सकते हैं अब आते हैं इस segment के आखरी smartphone के तरफ तो यह आने वाले हैं Infinix के तरफ से smartphone 4 plus इसमें आपको एक बड़ी display मिलेगी जो 6.8 inches की full HD plus display के साथ आएगा जिसमें water drop notch style देखने को मिल जाएगा काफी decent phone निकल कर आया है Infinix के तरफ से और यह भी 8000 rupees में available है तो यह थी कुछ best smartphone की detail जो आपको 8000 rupees में मिलते हैं इन phones की link description में मिल जाएगी दोस्तों वहां से आप purchase कर सकते हैं तो इस video में बस इतना ही मिलते हैं next video में till then stay safe and stay healthy and be upgraded